Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका International Relations फॉरेन अफेयर्स के बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक पे। आज हम बात करेंगे, मुझे लगता है हमारा पहला लेक्चर होगा Indo-Nepal Relations पे। कहीं ना कहीं चाहे हमारी Neighborhood First पॉलिसी हो या Act East Policy हो, दोनों का ही एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आप कह सकते हैं इंडिया और नेपाल का डिकेड्स ओल्ड और मैं कहूंगा सेंचुरीज ओल्ड रिलेशनशिप। क्यों अभी जो विजिट हुई honourable prime minister of Nepal की इंडिया में, उसको एक लैंडमार्क इवेंट के तौर पे देखा जा रहा है और उसको एक इंपॉर्टेंट स्टेप के तौर पे देखा जा रहा है कि जो बड़ी कॉम्प्लेक्स Indo-Nepal रिलेशनशिप हो गई है उसको रिपेयर करने की डायरेक्शन में एक सही स्टेप के तौर पे इसको देखा जा रहा है। दोस्तों, किसी भी लेक्चर वीडियो के रिसोर्सेज के लिए डिस्क्रिप्शन सेक्शन, पहला लिंक इंग्लिश, दूसरा हिंदी और Telegram Channel भी। सबसे पहले टॉपिक न्यूज में क्यों बना रहा, तो लास्ट वीक अप्रैल फर्स्ट से April third honourable prime minister of Nepal Shri Sher Bahadur Deuba ने इंडिया में अपनी इंपॉर्टेंट ऑफिशियल विजिट को कंक्लूड किया। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जुलाई 2021 में नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बने और जैसा कि ट्रेडिशन रहा है कि जो भी नेपालीज प्राइम मिनिस्टर होते हैं, प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद उनका जो पहला अब्रॉड या फॉरेन बायलैटरल विजिट होता है वो इंडिया का ही होता है। उसी ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए honourable prime minister of Nepal Shri Sher Bahadur Deuba ने इस पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट विजिट को अभी कंक्लूड कमेंस किया। इस विजिट के जो आउटकम्स हैं उनको लेके मिक्स्ड रिएक्शंस हैं। शायद मॉडेस्ट आपको दिखाई दें सरफेस पे कि क्या इंपॉर्टेंट आउटकम्स रहे, लेकिन अगर आप बारीकी देखें और पिछले कुछ साल में जो कॉम्प्लिकेशंस आ गए थे दोनों नेबर्स के रिलेशनशिप में, उसको रिपेयर करने की डायरेक्शन में इसको बहुत बड़ा स्टेप माना जा रहा है, क्योंकि इस विजिट के दौरान दोनों मैच्योर डेमोक्रेसीज ने फाइनली अच्छे दोस्तों की तरह या भाइयों की तरह या नेबर्स की तरह या जिनकी शेयर्ड हिस्ट्री हो, शेयर्ड कल्चर हो, शेयर्ड बाउंड्रीज हो, शेयर्ड इंटरेस्ट हो, दोनों ने इस बात को समझा कि पिछले कुछ सालों में जो डिविजिव इश्यूज रहे दोनों कंट्रीज के बीच में, उनको फिर से कुरेद के उन जख्मों को हरा करना बिल्कुल भी वाइज नहीं है। दोनों ही कंट्रीज ने बड़े इफेक्टिवली, स्मार्टली ऐसे डिविजिव इश्यूज को साइडलाइन करने में या उनसे क्लियर बाहर निकलने में और फ्यूचर पे फोकस करने में इस पर्टिकुलर विजिट में टोटली सक्सेसफुल होते हुए देखा जाता है।
Honourable prime minister Shri Deuba की एज है रफली 75 इयर्स। इनको एक पॉलिटिकल वेटरन के तौर पर भी देखा जाता है और ये पहली बार नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बने 1995 और ये पांचवी बार है जब वो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर एक बार फिर से बने हैं। और इस वजह से उनको जो एक्सपीरियंस रहा है, ये जो कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप रही है दोनों दोस्तों के बीच में, उसकी बहुत डीप अंडरस्टैंडिंग भी है। कुछ फोकस हो जाए, डिस्कशन हो जाए कि क्या वो इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक पॉजिटिव आउटकम्स रहे इस इंपॉर्टेंट विजिट के। अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स की बात देख लें तो पहली हाईलाइट रही कि 35 किलोमीटर्स की जो क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक है, जयानगर जो बिहार में पड़ता है वहां से कुर्था नेपाल को जोड़ता है, उसका ऑपरेशनलाइज होना। इसको अगले दो फेजेस में एक्सटेंड किया जाएगा बीजलपुरा और बार्डीबास तक। ये रफली 787 करोड़ का प्रोजेक्ट है और एक साल से भी ज्यादा पूरी तरह रेडी हो चुका था, लेकिन कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रिक्वायरमेंट्स थी नेपाल की तरफ से, वो शायद पेंडिंग थी, जिसकी वजह से इसको ऑपरेशनलाइज नहीं किया जा पा रहा था। कोंकण रेलवे कॉर्पोरेशन जो भी टेक्निकल सपोर्ट इसको चाहिए होगा इस 35 किलोमीटर की cross border rail link Jaynagar से कुर्था, उसको प्रोवाइड करेगा। यह रहा पहला हाईलाइट। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जिसका इनॉग्रेशन हुआ इस पर्टिकुलर विजिट में, वो है 90 किलोमीटर का 132 किलोवाट का डबल सर्किट ट्रांसमिशन लाइन है, जो कनेक्ट करता है टीला सोलुखुम्बु से मिर्चिया सिराहा, जो कि इंडियन बॉर्डर के पास में है। और इस प्रोजेक्ट को और इस प्रोजेक्ट को एग्जिम बैंक का जो कंसेशनल लोन्स है रफली 200 करोड़ के आसपास, उसके थ्रू ऑपरेशनलाइज कैरी आउट किया जाएगा। और ये जो सोलू कॉरिडोर है, इसमें एक दर्जन से भी ज्यादा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स को प्लान किया जाएगा, कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, जिसमें नेपाल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी के हिसाब से रफली 325 मेगावाट से भी ज्यादा की इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जा सकेगा। इसके अलावा दोनों कंट्रीज के बीच में कई सारे अग्रीमेंट साइन हुए, खासतौर से जब बात हो जाए रेलवे सेक्टर में टेक्निकल कॉपरेशन को लेके। इसके अलावा इंडिया ने नेपाल को इंटरनेशनल सोलर अलायंस में भी इंडक्ट कर लिया है। साथ ही साथ इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का नेपाल ऑयल कॉर्पोरेशन के साथ भी एक इंपॉर्टेंट अग्रीमेंट साइन हुआ है, जिसके थ्रू दोनों कंट्रीज मिलकर जो रेगुलर सप्लाईज है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, खासतौर से नेपाल को, उसको इंश्योर करेंगी। और हाल ही में जो श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस आप देख रहे हैं, जिसके ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर हमने डिलीवर किया है, जो इस लेक्चर के एंड में जिसका आप लिंक के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं क्यों इतना इंपॉर्टेंट है इंडिया का एक मेजर रोल प्ले करना, खासतौर से क्राइसिस टाइम में, इवन रेगुलर टाइम्स में, जब हमारे जो दोस्त हैं, नेबरिंग कंट्रीज हैं, उनको इंश्योर कर सकें कि रेगुलरली फूड सप्लाई हो, उनको फ्यूल सप्लाई हो, उनको फॉरेक्स सप्लाई हो, और किसी भी क्राइसिस, किसी भी एक्सीजेंसी से निपटने में, जूझने में, डील करने में इंडिया हमेशा एक रिलायबल लॉन्ग लास्टिंग फ्रेंड की तरह एक्ट करता रहे। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट असाइनमेंट, या मैं कहूंगा अग्रीमेंट, महाकाली ट्रीटी जो साइन हुई 1996 में, और ये साइन हुई अभी के current honourable prime minister Shri Deuba की पहली visit as prime minister to India के तौर पे, और ये कवर करता है शारदा और तनकपुर जो बराजेस हैं। इसके अलावा रफली 6700 6700 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, जिसका नाम है पंचेश्वर मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट। बड़ा ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है और दोनों साइड्स ने एग्री किया कि हमें इस पंचेश्वर मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जिसके थ्रू 6700 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी आप जनरेट कर पाएंगे, इसकी जल्दी से ही डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट या डीपीआर को फाइनल करना होगा। रफली 7 बिलियन डॉलर का एम्बिशियस प्रोजेक्ट है और दोनों तरफ से काफी पॉलिटिकल विल की जरूरत पड़ेगी इसको आगे पहुंचाने में। इसके अलावा अगर आप जॉइंट विजन स्टेटमेंट देखें तो पावर सेक्टर में कॉपरेशन दोनों ही कंट्रीज ने रिकॉग्नाइज किया है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं जॉइंट डेवलपमेंट के, खासतौर से पावर जनरेशन को लेके और भी क्रॉस बॉर्डर ट्रांसमिशन लिंकेजेस को लेके, दोनों कंट्रीज के बीच में कोऑर्डिनेशन हो जाए नेशनल ग्रिड्स का, उसको लेके, ये सभी चीजों में भी मोमेंटम लाने के लिए दोनों कंट्रीज ने फाइनली अब अग्री कर लिया है। फरवरी 27 को मिस्टर देउबा ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट अग्रीमेंट को रेटिफाई किया जिसका नाम है US millennium challenge corporation MCC, और इसको अपोज किया नेपाल के जो कोएलिशन पार्टनर्स थे, चाहे वो माओइस्ट हो या यूएमएल यूनिफाइड सोशलिस्ट हो, दोनों ने ही। ये जो अग्रीमेंट है यूएस मिलेनियम चैलेंज कॉर्पोरेशन, ये इंडियन स्पॉन्सर्ड नहीं है, यूएस स्पॉन्सर्ड है, और इसके थ्रू एक ग्रांट रफली 500 मिलियन डॉलर्स, मतलब हाफ ए बिलियन डॉलर, जिसके थ्रू रफली 318 किलोमीटर की हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा सब स्टेशन के साथ, उसके मेंटेनेंस को ईस्ट वेस्ट हाईवे कंस्ट्रक्ट किया जाएगा रफली 300 किलोमीटर का, उसको नेपाल में कैरी आउट किया जाएगा। और जब से ये यूएस मिलेनियम चैलेंज कॉर्पोरेशन कोशिश कर रहा है कि नेपाल के साथ इस एग्रीमेंट को रेटिफाई कर दिया जाए, जो चाइना है वो इसको लगातार अपोज करता जा रहा है और काठमांडू या नेपाल को बार बार कहता है कि आप इस यूएस मिलेनियम चैलेंज कॉर्पोरेशन को साइन मत करिए, क्योंकि ये यूएस का एक ट्रैप है, या यूएस की जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी है चाइना को कंटेन करने की डायरेक्शन में या घेरने की डायरेक्शन में, उसी का इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेकिन उसके बावजूद नेपाल ने अपने सेल्फ इंटरेस्ट को क्लियरली आइडेंटिफाई किया और एक मैच्योर्ड सॉवरेन कंट्री की तरह अपना इंडिपेंडेंट डिसीजन लेते हुए finally US millennium challenge corporation को रेटिफाई किया। अग्रीमेंट 2017 में साइन हुआ जब mister Deuba as fourth instant prime minister Nepal के रहे, लेकिन तब से इसका रेटिफिकेशन नहीं हो सका, जिसकी वजह से इसको ऑपरेशनलाइज नहीं किया जा सका।
एमसीसी या यूएस मिलेनियम चैलेंज कॉर्पोरेशन एक यूएस लेड प्रोग्राम है, लेकिन इंडिया के लिए अच्छी खबर यह है कि यह प्रोग्राम रेटिफाई होने की वजह से और धीरे धीरे पूरे इंडो पैसिफिक में, चाहे क्वाड हो या बाकी अलग अलग फोरम्स, क्लियरली हम देख रहे हैं कि यूएस और इंडिया का अलाइनमेंट और कहीं ज्यादा क्लोज होता चला जा रहा है। तो अगर हमारे फ्रेंड कंट्री के साथ या फ्रेंडली कंट्री के साथ या अलायंस के साथ अगर नेपाल का कोई भी अग्रीमेंट होता है और अगर हम भी अपना पंचेश्वर प्रोजेक्ट 6700 मेगावाट का रफली 7 बिलियन डॉलर्स का प्रोजेक्ट नेपाल के साथ हम आगे बढ़ा पाएंगे, तो कहीं ना कहीं नेपाल के साथ अस एज ए ब्लॉक, मतलब इंडिया, यूएस में भी ऑस्ट्रेलिया, जापान एटसेट्रा, उनका क्लाउड नेपाल पे धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। और ये किसको काउंटर करेगा? चाइना का जो रोल लगातार नेपाल में बढ़ता चला जा रहा है। समझने की कोशिश करते हैं। जब नेपाल में मोनार्की रही, खासतौर से 2006, 2007, 2008 के आसपास से, तो तब तक चाइना ने अपने जो रिलेशनशिप्स हैं उनको पॉलिटिशियंस के बजाय जो मोनार्की रही या राजघराना रहा, पैलेस रहा, सिर्फ उस तक ही सीमित रखा। और उनका मेन फोकस रहा कि जो तिब्बतन रिफ्यूजी कम्युनिटीज हैं उनको कैसे रोका जा सके कि तिब्बत से आके कहीं वो नेपाल में सेटल ना हो जाए या वहां से एंटी चाइनीज एक्टिविटीज को कैरी आउट ना कर सके। जब मोनार्की अबॉलिश हुई नेपाल में, तो चाइना ने फिर अपना शिफ्ट, अपना अटेंशन फोकस किया। अब उन्होंने अपना फोकस लगाया जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो आर्मी हो, आर्म पुलिस फोर्सेस हो, और उनके हिसाब से या चाइनीज स्ट्रेटेजी के हिसाब से नेपाल एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है चाइना की साउथ एशियन फुटप्रिंट स्ट्रेटेजी में। पिछले कुछ सालों में इंडिया का अगर हम नेपाल के साथ रिलेशन देखें तो बड़ा मिक्स सा रिलेशन रहा है, कुछ हाई पॉइंट्स तो कुछ लो पॉइंट्स। और जब honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने 2014 में प्राइम मिनिस्टर की ओथ ली तो उन्होंने Neighborhood First को लॉन्च किया, री-एम्फसाइज किया, और उनकी अगस्त 2014 की जो नेपालीज विजिट है उसको बहुत सक्सेसफुल माना जाता है। लेकिन 2015 में चीजें चेंज होने लगी, जो हमारा रिलेशनशिप है नेपाल के साथ वो थोड़ा सा बेटर होता हुआ देखा गया। सबसे पहले बेवजह इंडिया को ब्लेम किया गया कि इंडिया जो नेपाल का नया कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट हो रहा है, लिखा जा रहा है, उस प्रोसेस में अनऑफिशियल तरीके से इंटरफेयर कर रहा है। और दूसरा, इंडिया के ऊपर ब्लेम किया गया कि जो ब्लॉकेड है सप्लाईज का इंडिया से नेपाल की तरफ, उसको इंडिया जानबूझकर रोक रहा है एज अनऑफिशियल ब्लॉकेड। और इन दो मेजर एलिगेशंस की वजह से एक रिजेंटमेंट जो नेपालीज पॉपुलेशन है उनके मन में जागने लगा इंडिया के खिलाफ। और इन एलिगेशंस की वजह से, जिनका शायद ही कोई बेसिस रहा हो, नेपाली नेशनलिज्म बढ़ने लगा, एंटी इंडियन सेंटिमेंट नेपाल में बढ़ने लगे। और मिस्टर देउबा के जो प्रेडिसेसर रहे मिस्टर केपी शर्मा ओली, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने जानबूझकर शायद ऐसा लगता है कि इन इमोशंस को एक्सप्लॉइट करने की हो सकता है कोशिश की हो।
2016 में मिस्टर ओली उस वक्त नेपालीज प्राइम मिनिस्टर ने विजिट किया चाइना या बीजिंग को और एक इंपॉर्टेंट अग्रीमेंट विद चाइना उसको रेटिफाई किया, अग्रीमेंट ऑन ट्रांजिट ट्रांसपोर्टेशन। और उसके तीन साल बाद एक और प्रोटोकॉल चाइना के साथ, जिसके थ्रू नेपाल ने अपने चार सी पोर्ट्स और तीन लैंड पोर्ट्स का एक्सेस दिया चाइना को। और 2017 मार्च में पहली बार हुआ कि किसी भी चाइनीज डिफेंस मिनिस्टर ने विजिट किया नेपाल को, और उसके एक महीने बाद ही दोनों कंट्रीज ने, मतलब चाइना और नेपाल ने पहली बार जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेस को कंडक्ट किया। चाइना ने जो मिलिट्री ग्रांट था नेपाल के लिए उसको बढ़ा के 32 मिलियन कर दिया। इसके अलावा अब सिचुएशन ये हो गई है धीरे धीरे कि इंडिया के बजाय अब चाइना सबसे बड़ा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर हो गया है नेपाल में। 2019 मुझे लगता है पीक रहा होगा चाइना या साइनो नेपाल रिलेशनशिप का, जब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने खुद ने विजिट किया काठमांडू या नेपाल को। और उसके बाद जो एनुअल डेवलपमेंट असिस्टेंट था नेपाल को चाइना की तरफ से, उसको बढ़ा के 120 मिलियन डॉलर्स कर दिया गया। आज चाइना कई सारे प्रोजेक्ट्स, फॉर एग्जांपल जो एयरपोर्ट एक्सपेंशन प्रोजेक्ट्स हैं, पोखरा और लुम्बिनी दोनों में मेजरली इन्वॉल्व हैं। अब इंडिया के सामने क्वेश्चन कि इंडिया अपना गेम कैसे खेले या इंडिया अपने रिलेशनशिप को कैसे बढ़ाए, क्या चाइना को काउंटर करने की कोशिश करे, कॉम्पीट करने की कोशिश करे, एक जीरो सम गेम की तरह डील करे, या स्मार्टली इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ एक मैच्योर डेमोक्रेसी की तरह, एक सॉवरेन कंट्री की तरह अपना खुद का इंडिपेंडेंट गेम खेले, अपना खुद का इंडिपेंडेंट रिलेशनशिप स्टैब्लिश करे, आगे बढ़ाए, स्ट्रेंथन करे। चाइनीज प्रेजेंस लगातार नेपाल में बढ़ती देखी जा रही है। इस वजह से अब इंडिया के पास ऑप्शन नहीं बच गए हैं, लेकिन जो पुराने इश्यूज हैं जो अभी तक शायद अनअटेंडेड रह गए हों या अनरिजॉल्व रह गए हों, उन डिफरेंसेस को मैनेज करने का टाइम आ गया है। अब आप सोच रहे हो ऐसे कौन से डिफरेंसेस हैं, इतने सालों से हम दोस्त हैं फिर भी डिफरेंसेस बच गए। Yes, like any other relationship, there are things which come, there are things which go. जैसे पिछले कुछ सालों में कई डिफरेंसेस दोनों कंट्रीज के बीच में, इंडिया और नेपाल के बीच में इमर्ज होते हुए देखे गए हैं, जिनको अटेंशन हमें देना होगा, एड्रेस करना होगा। अभी जो पॉलिटिकल नैरेटिव है दोनों कंट्रीज में चेंज हो चुका है, और इसका मतलब ऐसे इश्यूज जिनको पहले इग्नोर कर दिया जाता था या स्वेप्ट अंडर कार्पेट, कार्पेट के नीचे दबा दिया जाता था, उनको अब हम इग्नोर नहीं कर सकते। सिर्फ ये कह के हम अपने आप को सेटिस्फाई नहीं कर सकते कि नेपाल के साथ तो हमारा बड़ा स्पेशल रिलेशनशिप रहा है, दोनों कल्चर शेयर करते हैं, लैंग्वेज शेयर करते हैं, रिलीजन शेयर करते हैं, बाउंड्री शेयर करते हैं, ट्रेड शेयर करते हैं। That is not enough any more.
मिस्टर देउबा के विजिट का सबसे सक्सेसफुल एलिमेंट देखा जा रहा है कि ये जो सारे डिफरेंसेस अभी हम जिनके बारे में बात करना शुरू करेंगे एक एक करके, उनको इस विजिट में मेंशन ही नहीं किया गया, या डिस्कशन तो हुए होंगे लेकिन उन इंपॉर्टेंट कंटेंशियस इश्यूज ने इस विजिट को ओवरशैडो नहीं किया, डोमिनेट नहीं किया। और इस वजह से अभी जो पॉजिटिव मूड डेवलप होने लग गया दोनों कंट्रीज के रिलेशनशिप में, एक बार फिर से अब टाइम आ गया कि उन इश्यूज को हम डिस्कस करके रिजॉल्व करें, चाहे बंद दरवाजे क्लोज डोर्स के पीछे ट्रैक टू, ट्रैक 1.5 डिप्लोमेसी चैनल्स के थ्रू। 1949 बड़ा लैंडमार्क साल समझा जाता है दोनों कंट्रीज के रिलेशनशिप के लेकर। जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तो ब्रिटिश इंडिया के साथ नेपाल का जो स्पेशल लिंक था उसको इंडिपेंडेंट इंडिया के साथ भी आगे बढ़ाया जा सके, उसके लिए नेपालीज अथॉरिटीज ने 1949 में इंडिया से रिक्वेस्ट की कि आप हमारे साथ एक treaty of peace and friendship sign करिए ताकि हमारा जो स्पेशल रिलेशनशिप है वो मेंटेन रहे। और इंडिया ने भी इस ओल्ड बॉन्ड को प्रिजर्व करने के लिए, एक स्पेशल रिलेशनशिप को प्रिजर्व करने के लिए 1950 में treaty of peace and friendship sign की हमारे दोस्त नेपाल के साथ। और इस ट्रीटी के थ्रू जो नेपालीज नेशनल्स हैं उनको इंडिया ने ओपन बॉर्डर प्रोवाइड किया और उनको इंडिया में जॉब करने का, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज में just like any other Indian उनको अलाउ किया। लेकिन यही उस वक्त की नेपाल की रिक्वेस्ट या ये जो ट्रीटी साइन की, treaty of peace and friendship, आज बहुत अलग तरीके से देखी जाती है। आज इसको एक बराबरी के रिलेशनशिप नहीं, इसको एक अनइक्वल रिलेशनशिप के तौर पे देखा जाता है। और यह भी कहा जाता है, क्रिटिसाइज किया जाता है कि इंडिया ने इसको इंपोज किया नेपाल के ऊपर। और कई बार यह डिस्कशन होता हुआ देखा गया है कि 1950 की जो ट्रीटी रही, हो सकता है अब अपनी लाइफ को आउटलिव कर चुकी हो, इसे हमें रिवाइज करना चाहिए, अपडेट करना चाहिए। मिड नाइंटीज से कई सारे जॉइंट स्टेटमेंट्स में इस एस्पिरेशन को, विश को कि अब हमें टाइम आ गया है इस 1950 की जो ट्रीटी है, treaty of peace and friendship, इसको रिवाइज करें, अपडेट करें। इसको कई बार फॉरेन सेक्रेटरीज की जो मीटिंग्स हुई 1990s में, 1997 में, इवन 2014 में जो मिनिस्टेरियल लेवल मीटिंग्स हुई उसमें भी मेंशन होते देखा गया है। और फाइनली दोनों कंट्रीज ने कॉन्क्रीट स्टेप्स लेते हुए 2016 में एक आठ मेंबर की एमिनेंट पर्संस ग्रुप को सेटअप किया कि इस पूरे इश्यूज को आप दोनों कंट्रीज के जो एमिनेंट पर्संस हैं स्टडी करिए, अपनी रिकमेंडेशंस दीजिए। लेकिन जो रिपोर्ट है अभी तक दोनों गवर्नमेंट्स को सबमिट नहीं की गई है। और काठमांडू का कहना है कि जब तक फॉर्मली सबमिट नहीं हो जाती रिपोर्ट तब तक इस पे आगे हम कैसे बढ़ सकते हैं। तो एक्सपर्ट्स का यह सजेशन है कि फाइनली इस रिपोर्ट को हमें ठंडे बस्ते से निकालना होगा, इसको पब्लिकली एक्नॉलेज करना होगा। ये सिर्फ एक रिपोर्ट ही तो है, अगर इसके कुछ रिकमेंडेशंस हैं उनसे आप अग्री नहीं कर सकते, नहीं करना चाहते या पॉसिबल नहीं है, आपके इंटरेस्ट में नहीं है, तो दोनों कंट्रीज आपस में एक साथ बैठ के बिहाइंड क्लोज डोर्स इन इश्यूज को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और शायद इस रिपोर्ट के बहाने ही ट्रैक टू डिप्लोमेटिक कॉन्वर्सेशंस को आप स्टार्ट कर सकते हैं। एक इश्यू तो रहा ये 1950 की ट्रीटी। दूसरा इश्यू डीमोनेटाइजेशन। नवंबर 2016 में इंडिया ने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया कि रफली 15.44 जो ट्रिलियन है high value rupee currency notes, 1000 rupees and 500 rupees के नोट्स, उनको विड्रॉ किया जाएगा। नेपाली नेशनल्स लीगली अलाउड हैं कि वो 25,000 रुपीस तक इंडियन करेंसी को अपने यहां होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि जो नेपाली रुपी है वो आज भी इंडियन रुपी के अगेंस्ट ही पैग है। पैग का मतलब उसकी वैल्यू की जाती है, उसका एक्सचेंज रेट डिसाइड किया जाता है। लेकिन जब ये डिमोनेटाइजेशन हमने लॉन्च किया नवंबर 2016 में, इसका एक अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस भी रहा। जो नेपाल राष्ट्र बैंक है, जो नेपाल का सेंट्रल बैंक है, आज भी रफली 7 crore government money and रफली 500 करोड़ से ज्यादा जो पब्लिक होल्डिंग्स हैं इंडियन रुपीस में उनके पास डिपॉजिट हैं। लेकिन 5 साल से ज्यादा होने को है, ऐसा लगता है इस इशू का म्यूचुअल सेटिस्फैक्शन से रेजोल्यूशन अब तक नहीं हो चुका। 2019 में मिस्टर ओली, मतलब previous prime minister of Nepal, जब उनको डोमेस्टिक ऑपोजिशन बढ़ने लगा उनकी खुद की पार्टी में और उनको शायद एक डिस्ट्रैक्शन की जरूरत पड़ी, तो उन्होंने जो काला पानी बाउंड्री इशू है उसको फिर से एक बार जगाने की कोशिश की कि नेपाल में डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से लोगों का माइंड हटके एंटी इंडिया सेंटिमेंट पे लोग फोकस होना शुरू हो जाएं और उनकी पोजीशन, मिस्टर ओली की पोजीशन नेपाल में फिर से स्ट्रांग होती चली जाए। क्या है काला पानी बाउंड्री इशू? 1816 में ब्रिटिशर्स ने ये जो बाउंड्रीज थी इनको फिक्स किया और इंडिया ने जो बाउंड्रीज ब्रिटिशर्स ने फिक्स की उन्हीं को इनहेरिट किया। ब्रिटिशर्स ने टेरिटोरियल कंट्रोल जो 1947 हमको हैंडओवर किया, इंडिया ने उसको कभी चेंज करने की कोशिश नहीं की। इंडिया और नेपाल की जो टोटल बाउंड्री है उसमें से 98% से भी ज्यादा बाउंड्री ऑलरेडी क्लियरली डिमार्केट हो चुकी है, लेकिन दो एरियाज हैं, सुस्ता और काला पानी, इनको अभी प्रॉपरली डिमार्केट नहीं किया गया है। कभी कोई इशू लेकिन इनकी वजह से नहीं हुआ। लेकिन जब 2019 में मिस्टर ओली ने शायद डोमेस्टिक इश्यू से नेपाली सिटीजन या पब्लिक का माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए इस काला पानी बाउंड्री इश्यू को उठाने की कोशिश की, और ये हुआ ऐसे कि जब नवंबर 2019 में आर्टिकल 370 हटाया गया और जो स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर उसको डिवाइड किया गया union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh में, तो इंडिया ने नए मैप्स इशू किए। इन नए मैप्स की वजह से इंडिया और नेपाल की बाउंड्री पे कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन उसके बावजूद मिस्टर ओली ने जो काला पानी जो एरिया डिस्प्यूट है, जो बाउंड्री पॉइंट अभी तक क्लियरली डिमार्केट नहीं किया जा सका है, उसको उठाने की कोशिश की और बात उन्होंने इतनी बढ़ा दी नेशनल सेंटिमेंट को जगाने के लिए, एंटी इंडिया सेंटिमेंट को जगाने के लिए कि एक नया मैप उन्होंने ड्रॉ किया और उस नए मैप को नेपाल का जो लेजिस्लेचर है उसके थ्रू एंडोर्स करवाया एक प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाकर। ग्राउंड पे इसकी वजह से कोई सिचुएशन नहीं बदली, लेकिन दोनों के बीच के रिलेशनशिप जरूर इससे खराब होते हुए देखे गए। एक नया इमोटिव इरिटेंट के तौर पे इस नए इशू को देखा गया। तो आज की क्या जरूरत है? आज की सिंपल जरूरत है कि सिर्फ भाषण देने से या रिटोरिक से काम नहीं चलेगा, या टेरिटोरियल नेशनलिज्म जगाने से काम नहीं चलेगा, या एक दूसरे के खिलाफ इमोशंस जगाने से काम नहीं चलेगा। दोनों कंट्रीज को बैठना होगा ताकि दोनों क्वाइटली डायलॉग में एंगेज हो सकें और ऐसे सेंसिटिव इश्यूज, चाहे काला पानी बाउंड्री डिस्प्यूट हो, चाहे जो प्रोजेक्ट स्टक है वो सारे इश्यूज हो, चाहे डिमोनेटाइजेशन का इश्यू हो, चाहे इसके अलावा जो 1950 की treaty of peace and friendship है जिसको हो सकता है अब अपडेट करने की बहुत ज्यादा जरूरत हो, उससे रिलेटेड डिस्कशंस हो, उनको बैठ के सेंसिटिव तरीके से, जेनरस तरीके से, फ्लेक्सिबल तरीके से और decades old, centuries old friends की तरह रिजॉल्व करने ही होंगे। क्योंकि आप हो सकता है बाकी सब कुछ बदल दें, लेकिन आप अपने नेबर्स या पड़ोसी को नहीं बदल सकते। जब दोनों को एक साथ रहना है, दोनों को फ्लेक्सिबल अप्रोच अपनाते हुए, सेंसिटिविटीज का ध्यान रखते हुए, जेनरस पोजीशन लेते हुए, neighbourhood first policy, Act East policy, इन सभी के थ्रू इन सारे इश्यूज को रिजॉल्व करना ही होगा। तभी दोनों कंट्रीज अपने कल्चर, अपनी बाउंड्रीज, अपना रिलीजन, अपनी हिस्ट्री के साथ साथ आने वाले टाइम में इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी हो या इंडो पैसिफिक में दोनों की जॉइंट पोजीशन हो या क्लाइमेट चेंज रिलेटेड इश्यूज हो, और भी बहुत सारे इश्यूज हैं, साथ में फेस सक्सेसफुली कर पाएंगे। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।